विशालगढ़ किला भारत के महाराष्ट्र के सह्याद्री पर्वत में एक ऊंची पहाड़ी के ऊपर राजसी विशालगढ़ किला स्थित है, जो एक मूक प्रहरी है जिसने सदियों के इतिहास को देखा है। किले का नाम विशालगढ़ उपयुक्त रूप से भव्य किला के रूप में अनुवादित होता है, जो इसकी भव्य संरचना और रणनीतिक स्थान के लिए एक उपयुक्त श्रद्धांजलि है। किले की उत्पत्ति का पता ग्यारहवीं शताब्दी में लगाया जा सकता है, जब इसका निर्माण सिलहारा राजवंश के राजा मार सिंह ने करवाया था। प्रारंभ में इसे खिलगिल किले के नाम से जाना जाता था। यह क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण गढ़ के रूप में कार्य करता था। सोलह सौ उनसठ में किले की किस्मत में एक महत्वपूर्ण मोड़ आया, जब महान मराठा योद्धा राजा छत्रपति शिवाजी महाराज ने इसे बीजापुर के आदिल शाही राजवंश से जीत लिया। इस विजय ने मराठा साम्राज्य के विस्तार में महत्वपूर्ण मोड़ ला दिया और एक दुर्जेय सैन्य नेता के रूप में शिवाजी महाराज की प्रतिष्ठा को मजबूत किया। किले का सबसे प्रसिद्ध अध्याय निस्संदेह पावनखिंड की लड़ाई की वीरतापूर्ण कहानी है, जो 1660 में हुई थी। बीजापुर सेनाओं से घिरे शिवाजी महाराज ने पास के गढ़ पन्हाला किले से भागने का साहस किया, वफादार सैनिकों की एक छोटी सी टुकड़ी के साथ। उन्होंने पीछा कर रहे दुश्मन को रोकने के लिए अपने भरोसेमंद लेफ्टिनेंट बाजी प्रभु देशपांडे को पीछे छोड़ते हुए विशालगढ़ की ओर अपना रास्ता बनाया। बाजी प्रभु ने मुट्ठी भर बहादुर मराठा योद्धा के साथ विशालगढ़ की ओर आने वाले एक संकीर्ण रास्ते रणनीतिक घोड़खिंड दर्रे की बहादुरी से रक्षा की। संख्या में कम और बेजोड़ होने के बावजूद उन्होंने अटूट साहस के साथ लड़ाई लड़ी, जिससे बीजापुर की सेना को विशालगढ़ की सुरक्षा तक पहुंचने में शिवाजी महाराज को काफ़ी देर हो गई। बाजी प्रभु का बलिदान मराठा इतिहास के इतिहास में अंकित है, उस वीरता और निस्वार्थता का प्रतीक है जो मराठा योद्धाओं की विशेषता थी। यह किला ब्रिटिश राज तक मराठा साम्राज्य में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता रहा, जब यह डेक्कन स्टेट एजेंसी का हिस्सा बन गया। स्वतंत्रता के बाद के युग में विशालगढ़ एक लोकप्रिय ट्रैकिंग गंतव्य के रूप में उभरा, जो साहसी और इतिहास प्रेमियों को समान रूप से आकर्षित करता है। आज विशालगढ़ अपने समृद्ध और अशांत अतीत के प्रमाण के रूप में खड़ा है। इसकी जर्जर प्राचीरें, ऊंचे बुर्ज और रणनीतिक रूप से स्थित वॉच टावर किले की रक्षात्मक क्षमता की झलक पेश करते हैं। आगंतुक बीते युग के अवशेष, अन्न भंडार, कुंड और महलों के अवशेषों का पता लगा सकते हैं। विशालगढ़ की यात्रा अपने आप में एक अनुभव है, जो आसपास की सह्याद्री पर्वतमाला और नीचे की हरी भरी घाटियों का मनोरम दृश्य प्रस्तुत करती है। किले का शिखर भगवान शिव को समर्पित एक मंदिर से सुसज्जित है, एक लुभावनी दृश्य प्रदान करती है जो इसे इतिहास, रोमांच और प्राकृतिक सुंदरता के मिश्रण की तलाश करने वाले किसी भी यात्री के लिए एक सार्थक गंतव्य बनाता है। और भी किले से जुड़ी जानकारी और किले के बारे में जानने के लिए हमारे videos देखें।